हलो गाईज दिस इस नकीब शिन्वारी and you are watching my channel और आज की वीडियो में हम आप से बात करेंगे PTA के टेक्स के उपर वैसे गाईज काफी लोग जो है नीचे comment section में मुझसे पूछते हैं के बाई आईफोन 7 Plus की ड्यूटी क्या है आईफोन X की ड्यूटी क्या है तो guys मैं reply तो कर देता हूँ लेकिन पीचे से 10-12 question और भी आ जाते हैं सेम question करते हैं के 7 Plus की ड्यूटी क्या है एक्स की ड्यूटी क्या है और बाकी आईफोन की ड्यूटी क्या चल रही है तो guys ये वीडियो जो है ना especially मैंने आप लोगों के लिए बनाई है ताके आपको मैं बता सको आईफोन 7 से लेकर आईफोन 14 Pro Max तक मैं बता दूँगा किस आईफोन में इस वक्त जो है ना क्या ड्यूटी चल रही है वीडियो के दरम्यान में PTA से रिलेड़ेट आपको बड़ी फायदे की बात बतानी है तो इस वक्त मैं आपको आईफोन 7 से लेकर XS Max तक ड्यूटी बता देता हूँ अगर आप ड्यूटी बरते हैं तो इसका कोई फायदा नहीं है जितने में अगर आप ड्यूटी जी हैं मतलब कि अगर आप 7 लेते हैं जूटी बरते हैं तो आप मार्केट में जाते हैं तो सेम पेसों में आपको PTA अप्रूब मुबाइल मिल जाएगा तो आईफोन 7 से लेकर 7 प्लस तक जो है न मैं आपको बता देता हूँ कि इस वक्त टेक्स क्या चल रहा है अगर आप आईफोन 7 या 7 प्लस पासपोर्ट पे अप्रूब करवाते हैं तो 51,000 में अप्रूब होगा और अगर आप C&IC पे अप्रूब करवाते हैं तो 67,000 का पड़ेगा इतने में आपको नए फून मिल जाएगा अगर आप मार्केट में जाएंगी PTA अप्रूब भी होगा और अप्रूब हो जाएगा इसके लावा बात करते हैं आईफोन X के उपर आईफोन X अगर आप PTA अप्रूब करवाते हैं C&IC के उपर 86,000 की ड्यूटी चल रही है और अगर इस तरह से अगर आप पासपोर्ट पे अप्रूब करवाते हैं तो 67,000 की ड्यूटी चल रही है पासपोर्ट पे अपरूब करवाते हैं तो 49,000 की ड्यूटी चल रही है इसके लवाब बात करते हैं आईफोन XS और XS Max गैस इन दोनों की ड्यूटी बिल्कूल सेम चल रही है अगर आप C&IC पे अप्रूब करवाते हैं तो 96,000 में न में अप्रूब होगा और अगर आप प 11, 11 Pro, 11 Pro Max गैस इन तीनों की ड्यूटी बिल्कुल सेम है अगर आप CNIC के उपर अप्रूफ करवाते हैं तो 1,32,000 रुपे ड्यूटी है गैस देखने ड्यूटी सोगत क्या चल रही है अगर आप पास्पोर्ट पे अप्रूफ करवाते हैं तो 1,8,000 रुपे के उपर पास्पोर्ट में अप्रूफ हो जाएगा इसके लाब बात करते हैं आइफून 13, 13 Pro, 13 Pro Max गैस इसकी भी जोहने ड्यूटी सेम है अगर आप CNIC पे अप्रूफ करवाएंगे तो 1,32,000 रुपे इसी तरह से अगर आप पास्पोर्ट पे अप्रूफ करवाएंगे तो 1,8,000 रुपे ड्यूटी चल रही है और इसके लाब बात करते हैं आइफून 14, 14 Pro, 14 Pro Max गैस अगर आप आप आइफून 14 Pro Max अगर आप अप्रूफ करवाएंगे तो 1,40,000 रुपे CNIC के उपर अप्रूफ होगा 1,15,000 रुपे में पास्पोर्ट के उपर अप्रूफ हो जाएगा काफी लोग जो है नब उससे पूछते हैं कि पास्पोर्ट में किस तरह से अप्रूफ करेंगे सिंपले आपके पास 3 मन्त की ट्रेवलिंग हिस्ट्री होनी चाहिए अगर आप बाहर से आ रहें और आपके पास ट्रेवलिंग हिस्ट्री है तो आप अप्रूफ करवा सकते हैं अगर आपका दोस्यार रिष्टदार वगयरा भी आता है बाहर से उससे भी आप अप्रूफ करवा सकते हैं तोड़ी पहुत पैसों की बच्षत हो जाएगी आपकी। अभी आते हैं काम की बात पे। यह जो unfair taxes चल रहे हैं, पहले 40% tax था, फिर 70% हो गया, फिर 80% होगा, इस वक्त 110% tax है, तो guys यह ज्यादा दिर चलने वाला नहीं है। आपको पता भी होगा, इस वक्त गवर्मेंट का last year चल रहा है। यह unfair taxes ज्यादा दिर चलने वाले नहीं हैं, क्योंकि 70% import आईफून की नहीं हो रही है, just 30% import हो रही है, पहले 100% import हो दी थी, जिस तरह से taxes ज्यादा कर दी हैं, तो guys उस तरह से import भी कम हो गी है। इस तरह से पिछली गवर्मेंट ने भी इस बात को discuss किया है, कि हम इस वक्त 40% duty लगा के गएते हैं, लेकिन अब 110% duty है, तो guys इसकी वज़ा से बाहर से आईफून बहुत कम आ रहे हैं, इस वक्त 70% import खतम हो चुकी है, just 30% पे import हो रही है, जिसको आईफून चाहिए, वो ले लेता है, बात करते हैं उन लोगों के बारे में, जिसके पास आईफून 7 है, 8 है, X है, XS Max वगरा है, तो guys उनके लिए बहुत ज़्यादा परिशानी है, अगर वो PT Approve करवाते हैं, तो guys उनको 80-90-90 अजार उपे टेक्स बरना पड़ता है, तो guys ये टेक्स का सीन ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है, जिस तरह से government change हो जाएगी, तो guys इस तरह से टेक्स में changes आ सकते हैं, अगर आप iPhone का टेक्स बरना चाहते हैं, तो guys जिस 6 months wait कर लें, हो सकते हैं, new government आ जाए, और इस तरह से सारे टेक्स को reverse कर लें, guys government कभी भी नहीं चाहेगी, कि इस तरह से import बंद हो जाए, guys एक और काम की बात बतानी है, अगर government change भी हो गई, तो guys इस तरह से 110% tax नहीं होगा, maximum भी 20-30% या 40% tax होगा, लेकिन इतना ज्यादा tax नहीं होगा, कि बाइर से import ही बंद हो जाए, तो guys बहुत ही काम की, मैंने वीडियो बताई है, अगर वीडियो पसंद आई है, तो guys चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, ताके इस तरह से informative वीडियो जो है आपको मिलती रहें, अब तक के लिए इतना ही अपने दोस नकीब शीनवारी को इजाज़त दीजिए, अलाहफेज,